मुबाइल को इतना जादा यूज़ कर रहे हैं और इस मुबाइल को यूज़ करके सब्वेर एट सर्टन पॉइंट हम खुद भी यह सोचते हैं कि हमारी आखे बहुत जादा भारी हो चुकी है इस सारी चीज़ों में हमारा लाइफस्टाईल चीज़ हो चुका है और सबसे जादा अगर कोई बॉडी का अगर पाट सबसे जादा अगर हम हो रहा है तो हो है हमारी आखे इन आखो पे ना के सिफ मुबाइल की light का impact आता है लेकिन हमारे regular मुबाइल और laptop के प्रयोग के साथ-साथ बढ़ते बहारी temperature जो भी UV rays है बहार जितने भी pollutants है अगर आप शायद मुबाइल और laptop यूज़ करने वारे लोग नहीं हो सकते हैं तो भी आपने देखा होगा कि हवा में इतनी सारी धूल मिट्टी है हवा में इतनी सारी chemicals है और अलसो टेंपरिचर यह सारी चीज़े हमारी आखों को और ज़्यादा sensitive बनाती है आखों से आखों में जनन होना, आखों में आखों से पानी आना हमारे आखों की जो muscles है, वो कई जाप बार हमें weak feel होते है and ultimately जिसके बज़े से dry eyes के problem हमें feel होते है कई कबार रात में नीन भी नहीं आती और yes, ऐसी सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमारा अलबिला product यहाँ में बनाया गया है and the product name is हमारा sharp eye gum नाम के साथ ही पता चलता है कि यह हमारी आखों को sharp बनाने के हेतू से पनाया गया है और आखों के ध्यान हमें हमारे आखों की एक सही तरह से care करने के हेतू से इस product का proper design किया गया है let us understand इस product में है क्या तो हमारे sharp eye gummies जो है इसमें हमने omega 3 यानि की DHA add किया है आख सबको पता होगा कि DHA हमारे आखों के लिए बहुत बढ़िया माना जाता है और omega 3 का इस बहुत ही बढ़िया important essential compound है DHA in fact इसके साथ साथ हमने इसमें add किया है vitamin C हमने इस product में add किया है vitamin E हमने lutein add किया है Asta xanthin add किया है और plus इसमें हमने xanthinin भी add किया है जो help करता है आखों की health को बरकरार रखने के लिए इन सारी nutrition के साथ साथ सबसे important nutrition आपको के लिए which is vitamin A तो हमने इसमें vitamin A भी add किया है और इन सारे एक proper composition के साथ बनता है हमारा sharp eye coming तो जब मैं इसे regular consume करती हूँ सबसे पहले तो यह मेरे eye tissue के जो damages होते है sunlight के वज़े से उसे यह repair करता है protect करता है प्लस यह हमारी eye health को protect करता है anti oxygen की सहारे और और also यह हमारे जो region loss होती है age related उसे यह control में रखने के लिए मदद करता है in fact age related region loss होता है function damage होता है आखों का इसके भी यह repair करता है आखों को एक बड़िया safeguard देता है और हमारा जो corneal nerve damage होता है उसके लिए भी यह support करता है I think yes, I'm sure अगर आखों की health के लिए अगर typically product अगर moody care आपके पास देखे आते हैं तो आप सब लोग इस product को जरूर try करे, consume करे और अपने आखों को शांख बनाए लेकिन सबसे बड़िया बात यसी है कि इस product को अगर हम दे सकते हैं पात साल के ऊपर के बच्चों के लिए आप यह सोच के डरते हैं कि मेरा पात साल का बच्चा या मेरा आठ साल का बच्चा अगर इतना बार बार मुबाइल ले रहा है मेरे अगर पाच यह शे साल के बच्चा अगर बहुत सारे यह नो मुबाइल पे खेल रहे हैं के खेल रहे हैं anything it could be I think sharp eye gummies आप हमारे बच्चों को आपके घरवाले जो आपके family members है उनके लिए भी जरूर आड कर सकते हैं so yes definitely sharp eye gummies को आज ही अपने डाइट में आड कर दीजे for your better eyes and of course for your better care of eyes तो कितने ले सकते हैं sharp eye gummies को आप सबसे पहले तो better strawberry flavor के साथ यह मिलते हैं तो यह strawberry flavors के gummies को जरूर अपने डाइट में आड दीजे 2 gummies per day ऐसा इसका recommended dosage है तो एक gummies आप इसे morning में ले लीजे एक gummies शाह में ले लेजे तो two gummies per day से खाना है अगें gelatin free है, vegan है, soy free है, nut free है and किसी भी तरह के artificial colors हमने इसमें add नहीं करे है stevia add करी है हमने इसमें again क्योंकि as a sugar replacement तो definitely आप अगर सोच रहे हैं कि diet cautious अगर मैं हूँ और मैं कहीं भी भी जादा sugar consume नहीं करना चाहती हूँ तो don't worry इस सारे अगर आप products में देखेंगे तो max to max every product content 1.5 grams of sugar and rest is stevia powder which is again the natural sugar content content तो definitely आपके शाप आई gummies को भी ले सकते हैं अपनी एक बहतर एक बहुत ही सुरक्षा आपके आखों को प्रवाइड करने के लिए ना हम हम चलते हैं हमारे अगले